नमस्कार आपके लेकर आई हूं 2017 के लिए आपकी राशी का क्या योग होगा? हम सभी जानते हैं नया साल आने वाला है और नया साल में आपकी राशी में क्या प्रॉफिट होंगे और क्या नुकसान होंगे जाने इस वीडियो के दरान आज बता रही हूं मैं आपको मेश राशी के बारे में जिसकी भी राशी मेश है तो वह वेक्ति यदि बेशाय या नौकरी के पीछे लगे हुए हैं या फिर नौकरी प्राप्त करने की कुशिशों में लगे हुए हैं तो ये साल उनके लिए सबसे अच्छा रहेगा क्योंकि ये साल उनकी नौकरी पक्की हो जाएगी और उनके वेफसाय में भी प्राफिट होगा लेकिन थोड़ी बहुत समस्याई तो आदी ही हैं आप उन समस्याओं को थोड़ा साथ साइड में रखें और अपने काम को करते जाए हैं साकरने से आपके नया साल को जागा ही तैयार हैं उसे पहले अपने आप से पूरी तरह से तैयार कर ले फिर उसे अपनी नौकरी में उसे अपनी लाइफ का हिस्सा बना लीजिए ऐसा करने से आप उस कारे को चल्दी ही संबब कर पाएंगे अक्सर देखा जाता है कि हम कारे तो करते हैं लेकिन कारे करने के बाद भी हमें वह सफर परिणाम नहीं मिलते हैं जो हम चाहते हैं आगसर देखा जाता है मेहनत करने के बाद भी आपको कोई सफर परिणाम नहीं मिलते हैं लेकिन आपको यह साल में आप जितनी भी कोशिशें करेंगे कोशिश करने के बाद जो भी परिणाम निकलेंगे वह आपको next year ही मिल सकते हैं यह साल आपके मेहनत का है और इस साल में यदि आप मेहनत कर लेते हैं तो आपका आने वला साल और आपके आने वली जिन्दगी और भी जादा खुशाल हो जाएगी यदि आप चाहते हैं कि आपका आने वला साल अच्छा रहे और आप खुशी भरा रहे तो उसके लिए आप अपने घर में छोटी बुटी चीजों पर थोड़ा सा ध्यान दे आप अपने घर में कवड़ा कोड़ा बिल्कुल ना रखे नए साल आने से पहले ही अपने घर की साफ सफाई ज़रूर कर ले ताकि आपके आर्थिक हिस्तिती भी बनी रहे और आर्थिक हिस्तिती आपके सुदर जाए अक्सर देखा जाता है कि आपके आर्थिक हिस्तिती में कोई नो कोई परिशानी हो जाती है लेकिन इस साल में आपको आर्थिक हिस्तिती अच्छी रहेगी आपके पास धन की कमी नहीं रहेगी और आप जो भी चाहते हैं आपको उसके जल्दी ही पर ना मिल जाएंगे लेकिन थोड़ा सूजबू से काम करें अफसर देखा जाता है जब भी आपके पास धन हो जाए और धन के बाद आपके बुद्धी का विनाज हो जाता है यदि आप चाहते हैं कि आपके बुद्धी हमेशा सूजबू से कारे करें और आपके जीवन में कोई भी परिशानी ना आए और आपके आर्थिक एस्तिती भी ठीक रहे तो उसके लिए आप अपने सूजबू से ही कारे करें नौकरी पेशिवर वैक्ती भी अपनी नौकरी पर थोड़ा ध्यान दे अपने जो मालिक हैं या फिर आपके ऑफिस के में करता धरता हैं उनके साथ ज़्यादा उलजेना अपने काम से मतलब रखें और उससे के इलाबा खोई भी एक्स्टा वर्क ना करें ऐसा करने से आपकी इस साल की शुबात बहुत अच्छी रहेगी या विध्यारती हैं तो विध्यारती के लिए भी ये साल बहुत अच्छा है माना जाता है यदि आप किसी एक्साम के लिए प्रिपेर कर रहे हैं और एक्जाम के प्रिपेर करने के लिए आप जितनी भी मेनद कर रहे हैं, उसके लिए सबसे अच्छा माना जाएगा ये साल यदि आप किसी पैसर तयारी कर रहे हैं, या फिर स Pentagon के आज़ पास तक एक्जाम दिये हैं, तो वहें आपको अचुपफल देने वाले हैं क्योंकि इस साल आपकी कही ना कही नोक्री की विवस्ता सरूर हो जाएगी और आपको जल्दी ही कोई नोक्री मिल जाएगी जो आपके लिए सबसे ज़्यादा लावदायक होगी और यदि आप अपने मित्रों से चाहते हैं कि आपके मित्रों हमेशा आपके साथ रहे कोई भी परिशानी ना रहे आपके मित्रों के साथ तो हमेशा प्रेव पूर वक्त संबट बढ़ाए रखें और अपने दोस्तों से जदा पहसभाजी ना करें क्योंकि यदि आप थोड़ी सी पहसभाजी करेंगे तो उससे आपकी जीवन में पहुत सारी परिशानिया हो सकती है इस साल आपको सटिक उपाय बनाए और अपने काम को सही से करें आपके आने वाला साल कुछ अच्छा जाएगा और नए साल में आपकी जीवन में कुछ यहाँ सकती है क्या पता आपकी मेरिस लाइप भी इसी साल से शुरू हो जाए क्योंकि कुछ लोगों की शादी नहीं हुई है या फिर शादी की चहतो चहत में लगे हुए है या फिर शादी की तैयारी कर रहे है तो ये साल उनके लिए सबसे अच्छा माना जाएगा क्योंकि इस साल जिन लोबों कי शादी नहीं भी हुई है तो इस साल में उनके शादी चल ही हो जाएगी और आपके जियम में नई हुषियां सरूर आएंगी तो यह साल आपका बहुत अच्छा है तो आपको शुश करें इस साल में अपने काम को अच्छे से करने के क्योंकि यह साल आपको जिंदगी में और भी खुशन लेकर आएगा और आपके जिंदगी में सुब अपसर लाने के लिए थोड़े प्रयत्म तो आपको भी करने पड़ेंगे क्योंकि जब तक आप प्रियत नहीं करेंगे तो उससे आपको कोई भी फल नहीं मिलेगा तो इस साल को अच्छा बनाने के लिए सुरुबार पहले आप करें जिससे कि आपका ये साल अच्छा जाए और मेरी इस वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें